हेलो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है work and energy. This is a physics topic. तो work और एनर्जी क्या होता है, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि what is a work, कि work क्या होता है। work जो है, जैसे हम बोलते हैं कि हम सारा दिन जो है बैठ के बुक रीड करते हैं, ठीक है, जहाँ घर का कोई काम करते हैं, हाउस होल्ड work करते हैं, तो हम कहते हैं कि हम जो है थक गए, हाउस होल्ड work, ओके। जहाँ आप पढ़ने बैठते हो, जहाँ कोई बुक पढ़ते हो, जहाँ कोई काम करते हो, तो हम कहते हैं कि हम थक गए। लेकिन आपके हिसाब से वो work हुआ है, लेकिन फिजिक्स के हिसाब से जो है वो work नहीं माना जाता। तो फिजिक्स के हिसाब से अगर हम फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स के हिसाब से आपने कोई भी work डन नहीं किया, नो work डन। चाहे आप जो है चार घंटे बैठे, चाहे आप पाँच घंटे जो है बैठे, तो फिजिक्स के हिसाब से आपने कोई भी काम नहीं किया। अब देखो, सबसे पहले मैं आज रीडिंग कराऊँगी, साथ साथ टॉपिक समझाऊँगी। इसमें है जितने भी लिविंग जो है बीइंग्स हैं, उनको जो है फूड की ज़रूरत होती है, एनर्जी चाहिए होती है। तो perform various, to perform several basic activity to survive. उनको अपनी लाइफ सर्वाइव करने के लिए एनर्जी चाहिए होती है। एनर्जी उनको कहाँ से मिलती है? फूड से। एक्टिविटी जो आप करते हो, जैसे आप खेलते हो, गाते हो, रीड करते हो, राइट करते हो, जंपिंग करते हो, साइकिलिंग करते हो, या रनिंग करते हो, तो इसको फुलफिल करने के लिए आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। तो इसको बोलते हैं कि hence more work is done, तो इसको work बोला जाता है। इसमें दो टॉपिक है हमारे पास, एक है work और एक है एनर्जी। हम सबसे पहले जो है work के ऊपर काम करेंगे, work को समझेंगे कि work होता क्या है। अब देखो, सबसे पहले है कि work is said to be done. Work तब माना जाता है जब आप किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स अप्लाई करते हो तो वो it displace from its position to the direction of force. मान लो आपके पास यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट पड़ा है, ये ऑब्जेक्ट है ए, आपने यहाँ पे फोर्स लगाया, तो जब आपने फोर्स लगाया, फोर्स लगाने की वजह से ये ऑब्जेक्ट जो है यहाँ तक आ गया। जैसे सिंपल सा और एक इसको डिटेल करती हूँ। जैसे मान लो ये एक बड़ा सा अलमीरा है, आपका ये रूम है, ठीक है, आपको ये इस रूम से दूसरे रूम में जाना है, ये रूम सेकंड है, आपको जो है वन है। आपने इस अलमीरा के ऊपर फोर्स लगाया, फोर्स लगाने के बाद जब ये अलमीरा इस पोजीशन से एक रूम से दूसरे जगह शिफ्ट हो गया, तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे आपने work डन किया।
work done हुआ, मतलब फोर्स आप इस तरफ अप्लाई कर रहे हो तो ये जो ऑब्जेक्ट है वो भी इस तरफ अप्लाई, अ, मतलब जा रहा है। तो कहने का मतलब है, ये देखो क्या लिखा है, if an applying a force of object, अगर आपने ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाया तो वो डिस्टेंस कवर करेगा डायरेक्शन ऑफ फोर्स की तरफ, जिस तरफ आप उसकी फोर्स लगाओगे उसी तरफ वो मूव करेगा। After spending lot of time in studying, reading book, drawing diagram, attending classes, performing experiment, you may, you may get completely exhausted but have not done any work in term of science is there is no displacement. कहने का मतलब है जैसे हम कहते हैं कि हमने पढ़ा, हमने ड्राइंग की, मैंने चार घंटे पढ़ा, पाँच घंटे पढ़ा, ठीक है, मैंने पाँच घंटे की क्लासेस अटेंड करी, तो मतलब फिजिक्स जो है इस डेफिनेशन के ऊपर एग्री नहीं करता। वो कहता है कि आपने कोई भी काम नहीं किया। मेन रीजन क्या है कि देयर इज नो डिस्प्लेसमेंट, आपने कोई भी डिस्प्लेसमेंट होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, आपने डिस्टेंस कवर नहीं किया। तो कहने का मतलब है जब कह, कहना ये चाह रहे हैं कि जब कोई ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाई जाती है तो वो डिस्टेंस कवर करती है, तो उसको बोला जाता है वर्क। आगे है साइंटिफिक कंसेप्शन ऑफ वर्क। इसमें जो है दो मेन कंडीशंस होती हैं। अगर आपको कंडीशन पूछा जाए कि वर्क होने की क्या कंडीशन है, एक तो force must be applied, force जो है must be applied, force apply होना चाहिए। दूसरा है कि ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट मस्ट बी मूव, अगर आपने उसके ऊपर फोर्स लगाई है तो ऑब्जेक्ट भी मूव करे। अगर ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर रहा है इसका मतलब आपने फोर्स अप्लाई नहीं किया है। तो कहने का मतलब है दो ऐसी कंडीशन है जो वर्क को सेटिस्फाई करती हैं। First one is force should act on a body, मतलब बॉडी या ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाना बहुत ज़रूरी है। ऑब्जेक्ट मस्ट बी डिस्प्लेस, तो ऑब्जेक्ट का मूव करना बहुत ज़रूरी है। If any one of the above condition does not exist, अगर इन दोनों में से, इन दोनों में से एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती, that mean work is not done, तो आपने कोई भी काम नहीं किया। तो कहने का मतलब है जो हमारे पास अगर देखा जाए, अगर मैं कंडीशन की बात करूं तो जैसे मैंने आपको यहाँ पे बना के दिया था कि ये कोई ऑब्जेक्ट है, आपने यहाँ पे फोर्स लगाई, फोर्स लगाई तो ये जो फोर्स है इस तरफ लग रही है, तो ये ऑब्जेक्ट भी इस तरफ मूव करेगा। तो इसका मतलब है कि ऑब्जेक्ट ने डिस्टेंस जो है ए से बी तक का डिस्टेंस कवर किया, फोर्स मस्ट बी अप्लाइड, ठीक है, और यहाँ पे distance, distance must be covered. पहले तो दो कंडीशन में टू कंडीशंस हैं, force must be applied.
Applied on the object. Object के ऊपर फोर्स जो है अप्लाई होना ज़रूरी है। अगर आप फोर्स नहीं लगाते हो तो ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगा। सेकंड जो है, जो ऑब्जेक्ट है, the object must be displace, मतलब वो अपनी जगह से हिलना चाहिए। ठीक है, अगर इन दोनों में से एक भी कंडीशन इस ऑब्जेक्ट, मान लो आपने फोर्स तो लगाई, मान लो ये एक गाड़ी है फॉर एग्जांपल, आपकी गाड़ी रुक गई, ठीक है, बीच सड़क में, आप इसके ऊपर फोर्स लगा रहे हो, फोर्स तो लगा रहे हो, लेकिन ये गाड़ी जो है आगे मूव नहीं कर रही, इसका मतलब है कि नो मूवमेंट, ऑब्जेक्ट जो है डिस्प्लेस नहीं हो रहा। एक चीज तो अप्लाई कर दी, लेकिन जो है इसको मूव होना चाहिए था, ये मूव नहीं होगी, तो that mean no work done. ठीक है, मान लो अब आपने, आपसे फोर्स आपकी कम थी, आपने एक दो बंदों को और बुला-, बुलाया, तो आप तीन जिन्होंने इस गाड़ी के ऊपर फोर्स लगाया, जब तीनों की फोर्स जो है कंबाइन हुई तो ये गाड़ी ने मूव करना शुरू कर दिया। ठीक है, वो एक जगह से दूसरी जगह पहुँच गई, तो इसका मतलब है यहाँ पे वर्क डन हुआ। कहने का मतलब है अगर दोनों कंडीशन में से एक भी कंडीशन जो है नहीं होगी तो वर्क डन नहीं माना जाएगा। होप सो आपको क्लियर है। अब देखो यहाँ पे इन्होंने एक और एग्जांपल दिया है, इसको समझते हैं। इसमें है गर्ल पुल्स ए ट्रॉली, एक लड़की है जो ट्रॉली खींच रही है, ट्रॉली जो है मूव कर रही है distance. In this way she was exerted a force on the trolley and it is displace, तो work is done. मतलब ट्रॉली पड़ी है, उसको वो धकेल रही है, अगर वो ट्रॉली मूव कर रही है that mean उसने work डन किया। अब देखो work done by a constant force, work done by a constant force, ये कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे आपने फोर्स लगाया, ये ऑब्जेक्ट जो है ये इसका इनिशियल पोजीशन था और ये ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पे आ गया, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस मान लो एफ है। ठीक है, तो अब देखो वर्क डन, क्योंकि ये जो है देखो यहाँ पे दोनों कंडीशन लग रही है, एक आपने फोर्स अप्लाई किया, force must be applied, must be applied, force apply किया तो object must be displace, object must be displace. ये दोनों कंडीशन आ रही है जिससे आप बताओगे कि वर्क डन हुआ या नहीं हुआ। अब वर्क डन जो है यहाँ पे आप फोर्स लगा रहे हो, ये होता है फोर्स इनटू डिस्टेंस।
तो हम इसको लिखते हैं W equal to F into S. तो ये जो है work डन का फॉर्मूला है, ठीक है। अब देखो work done by force on an object is equal to magnitude of force multiply by the distance move in the direction of force, मतलब ये वैल्यू इसकी निकालोगे। अब देखो यहाँ पे ये बोला गया, ध्यान से देखना, इस एक्सपेरिमेंट में आपको ये बोला है कि if constant force, ये फोर्स जो है कॉन्स्टेंटली अप्लाई कर रहे हो ऑब्जेक्ट के ऊपर, due to which the object get displace, तो ऑब्जेक्ट जो है मूव कर रहा है, मूव कितना डिस्टेंस किया, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है एस का, ठीक है। तो यहाँ पे direction of force and reach at the point B, then the work done equal to force into displacement, ये इसका फॉर्मूला आ गया। अब देखो आगे, उसके बाद जो है आपके पास है यूनिट ऑफ ऐसे यूनिट ऑफ work, आपने W equal to F S निकाला, ठीक है। अब देखो work डन जो है फोर्स, फोर्स के जो यूनिट फोर्स जो है जिसमें मेजर होती है उसको बोलते हैं न्यूटन, डिस्टेंस जो है मीटर में आता है। तो work यहाँ पे जो है आप अब मीटर लगाओगे 1 मीटर, तो W equal to N M, तो 1 जो है, अ, work done by the 1 newton metre, तो work डन कितना हुआ 1 न्यूटन मीटर। तो S I unit of newton metre और जूल, इसको जो है 1 newton metre equal to 1 joule. तो मतलब W equal to, मतलब जो work डन के यूनिट हैं, work के यूनिट आपको कोई पूछता है कि कितने हैं तो आप बोलोगे 1 joule. Is this clear? Okay, अब दोबारा सुनो, आपको ये जो है ये दोबारा बता देती हूँ। W equal to F S, तो इसके यूनिट कैसे बनाते हैं। अब देखो ये फोर्स है, फोर्स के यूनिट, क्योंकि आप पीछे फोर्स वाला टॉपिक पढ़ चुके हो, फोर्स के यूनिट होते हैं 1 न्यूटन और डिस्टेंस होता है 1 मीटर। तो ये W equal to बन गया 1 न्यूटन मीटर। 1 न्यूटन मीटर जो है 1 जूल के इक्वल होता है, तो work डन के जो यूनिट बन गए जूल, ठीक है। अब 1 जूल की डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन है 1 जूल की। अगर आपको डेफिनेशन पूछा जाता है तो आप लिखोगे 1 joule is the amount of work done on an object when a 1 force of newton, एक फोर्स की, एक न्यूटन की फोर्स लगाई, ठीक है, और 1 मीटर का उसने ड-, एक न्यूटन की फोर्स लगाई और उसने 1 मीटर का डिस्टेंस जो है कवर किया, तो इसको बोलते हैं 1 जूल। work है ना, तो work 1 newton into 1 metre, तो work के जो यूनिट होते हैं वो जूल होते हैं।
ठीक है, तो वन न्यूटन मीटर बन गया। Is this clear? One joule equal to, अगर आपको पूछा जाए कि वन जाउल किसके इक्वल है तो आप लिखोगे न्यूटन मीटर के। अब सेकंड बात है इसमें कि जो work है वो एक स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर का क्वांटिटी का मतलब है कि ओनली मैग्नीट्यूड है बट डायरेक्शन जो है गिवन नहीं है। ओके, स्केलर का मतलब होता है सिर्फ उसकी वैल्यू पता है आपको, डायरेक्शन नहीं पता। अब देखो जैसे एग्जांपल दिया है, ये आपको न्यूमेरिकल आपको इस तरह पूछे जाते हैं कि आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, आपने जो है कांस्टेंट फोर्स लगाई ten newton, this is a force. अब जब आपने फोर्स लगाई, the object is displace to five metre in the direction of force. आपने जब फोर्स लगाई तो ये ऑब्जेक्ट आगे मूव कर गया, इसके बीच का डिस्टेंस आपको दिया है five metre, that mean S is given. What is the work done in the in this case? तो work डन का फॉर्मूला होता है एफ इंटू एस। तो यहाँ पे W equal to F ten newton, जो डिस्टेंस है फाइव मीटर, तो डिजिट को प्लस इंटू कर दो फिफ्टी न्यूटन मीटर, तो one newton metre equal to one joule, तो यहाँ पे जाउल लिख दो, तो work डन आया फिफ्टी जाउल। तो ये आपका आंसर आ गया। Is this clear? आगे मूव करें, तब तक इसको नोट करो। आप इसको नोट कर सकते हो कि ऐसे ही यूनिट ऑफ work कैसे बना। आप सीधा ये लिखो, ये जो मैंने ऊपर लिखा है कि W equal to one newton one metre, तो वन न्यूटन मीटर जाउल के इक्वल आ गया, तो ऐसा ही यूनिट बन गए न्यूटन मीटर या जाउल। तो आगे डेफिनेशन लिखो कि जब हमने वन न्यूटन की फोर्स लगाई तो ऑब्जेक्ट ने वन मीटर का डिस्टेंस कवर किया, तो ये जो है इक्वल टू वन जाउल के हुआ। अब है कि work जो है स्केलर क्वांटिटी है कि वेक्टर क्वांटिटी है, तो you can say that work is a scalar quantity. तो अगर आपको पूछा जाए कि what is the meaning of scalar quantity, तो you can say that कि इट हैज ओनली मैग्नीट्यूड, मतलब इसकी सिर्फ वैल्यू होती है और इसमें कोई डायरेक्शन गिवन नहीं होती। ये मैंने आपको न्यूमेरिकल बता दिया, इसी टाइप के आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखो, work done by a force acting an angle with direction of displacement. जैसे आप कोई टॉय लेते हो, आपने देखा होगा बच्चे टॉय के आगे धागा बाँध के टॉय को अपनी तरफ खींचते हैं। तो जैसे मान लो कि ये कोई टॉय है, तो आपने यहाँ पे धागा बांधा, तो आप इस, इस धागे के थ्रू टॉय को खींच रहे हो, तो अगर वो खींच रहे हो तो वो डिस्टेंस भी कवर कर रहा है। तो अब ये जो धागा है, ये स्ट्रिंग और ये टॉय के बीच में जो एंगल बन रहा है थीटा बन रहा है, और फोर्स आप यहाँ से अप्लाई कर रहे हो, फोर्स इस तरफ लग रही है और जो है डिस्टेंस जो है इस तरफ मूव हो रहा है। ठीक है, कहने का मतलब सेम है कि फोर्स जिस तरफ अप्लाई होगी उसी तरफ जो है डिस्टेंस होगा। तो आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो, जैसे आप कार को खींच रहे हो, कार आपके पीछे पीछे तभी आएगी जब इस धागे को खींचोगे। तो फोर्स अप्लाई करी तो यहाँ पे जो रिलेशन बना आपका कि W equal to F S cos theta, यहाँ पे ये एंगल बन गया एफ एस कॉस थीटा, ये आपको याद रखना है। अब है कि अब देखो वर्क डन जो है इसमें अलग-अलग केसेस है कि वर्क डन जो है पॉजिटिव कब होता है, नेगेटिव कब होता है और जीरो कब होता है। ये मैं आपको यहाँ पे करा देती हूँ। अभी हमने रिलेशन पढ़ा W equal to F S cos theta, ये पढ़ा, ये एंगल की बात है। अब देखो अगर हम पूछते हैं कि वर्क डन जो है पॉजिटिव कब है, पॉजिटिव वर्क डन के लिए पॉजिटिव वर्क डन कैसे होगा, ठीक है। मान लो आपने जो है आपका जो एंगल है यहाँ पे ये जो जीरो डिग्री से लेके थीटा जो है less than equal to 90 degree है, जीरो और 90 के बीच में है, तो यहाँ पे जो कॉस थीटा है, ये कॉस थीटा अगर आपको एंगल जीरो से लेके 90 के बीच तक का दिया है तो यहाँ पे अगर कॉस थीटा है तो ये कॉस थीटा जो है पॉजिटिव होगा, कॉस थीटा इज पॉजिटिव, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल भी पढ़ लेते हैं कैसे। When the force F and displacement S in the same direction, मान लो आपके पास ये टॉय था, ये फोर्स भी इस तरफ लग रही है और ये जो है डिस्टेंस भी इस तरफ कवर हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है direction of force and displacement is zero degree, तो work done will be positive, तो वर्क डन जो है पॉजिटिव होगा। तो कहने का मतलब है W equal to F S, ठीक है, ये पॉजिटिव आएगा। When the force F and displacement S in opposite direction, मान लो आपके पास ये, जैसे ये टॉय कार दिखा रखी है, मैं इसी को लेती हूँ, ये टॉय कार देखो, अगर मान लो आप फोर्स इस तरफ लगा रहे हो, गाड़ी इस तरफ जा रही है उल्टी डायरेक्शन में, ठीक है, तो यहाँ पे नेगेटिव वर्क डन माना जाता है, ठीक है, ये नेगेटिव वर्क डन की एग्जाम्पल है। और अगर मान लो आप फोर्स भी इस तरफ लगा रहे हो और बॉडी इस तरफ ही मूव कर रही है फोर्स, फोर्स वाली डायरेक्शन में, तो पॉजिटिव वर्क डन होगा। अगर आप जो है फोर्स इस तरफ लगा रहे हो और यहाँ पे बॉडी जो है पीछे की तरफ जा रही है, तो कहने का मतलब यहाँ पे नेगेटिव वर्क डन, तो W equal to minus F S, F S जो है इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है जब नेगेटिव वर्क डन होगा तो नेगेटिव वर्क डन में नेगेटिव वर्क डन।
नेगेटिव work done मतलब 90 से लेके जो थीटा है वो 180 तक का लाई करेगा, ठीक है। इसके बीच में अगर एंगल कोई आता है तो यहाँ पे कॉस थीटा जो है वो नेगेटिव होता है, मतलब नेगेटिव फॉर्मेशन आएगी। कॉस थीटा की वैल्यू हमेशा नेगेटिव आएगी। अगर cos theta, cos theta equal to zero के इक्वल है, अगर कॉस थीटा इक्वल जीरो है तो that mean zero work done, आपने कोई भी काम नहीं किया। पॉजिटिव work डन क्या है? अगर जिस तरफ फोर्स, मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है, आप फोर्स इस तरफ लगा रहे हो, ऑब्जेक्ट भी इसी तरफ जा रहा है इस डायरेक्शन में, ठीक है, ये डिस्टेंस कवर हो रहा है, तो ये पॉजिटिव work डन है, ठीक है। और नेगेटिव work डन क्या है? ये ऑब्जेक्ट है, आप फोर्स इस तरफ लगा रहे हो, ऑब्जेक्ट उल्टी डायरेक्शन में जा रहा है, तो ये क्या क-, मतलब बोलेंगे इसको नेगेटिव work डन, ठीक है। तो अगर जो है एंगल, यहाँ पे कोई भी एंगल नहीं बन रहा, जीरो work डन आएगा। Is this clear? अब देखो आगे दिखाते हैं, जैसे ये देखो, when the force and displacement are perpendicular, ऐसे कोई भी एंगल नहीं बन रहा, यहाँ पे 90 का एंगल आ रहा है, तो अब देखो between the direction of force, force और डिस्प्लेसमेंट के बीच में 90 का एंगल आ गया, यहाँ पे 90, तो work done is zero, work done equal to zero. जैसे अब मान लो ये एक कुली है, इसने अपने सिर पे जो है लोड रखा हुआ है, तो ये यहाँ पे अगर ध्यान से देखो तो सिर के ऊपर एंगल कौन सा बन रहा है, 90 का, ठीक है, सिर के ऊपर एंगल कौन सा बन रहा है, 90 का। तो displacement is along horizontal direction, force and, तो ये जो है यहाँ पे ये देखो, ये डिस्प्लेस इस तरफ कर रहा है, यहाँ पे फोर जो है ये है कुली का जो वेट है, जो उसने सामान उठा रखा है, यहाँ पे एंगल बन रहा है 90, तो कहने का मतलब है यहाँ पे इसका काम जो है कुली का जीरो माना जाता है। चाहे उसने भार उठा भी रखा है तब भी आप कहोगे कि वो जीरो का, क्यों? क्योंकि जो वेट का जो, अ, भार होता है वो सिर की तरफ लग रहा है परपेंडिकुलर, और आप इस तरफ मूव कर रहे हो तो बीच में एंगल बन रहा है 90 का। जब एंगल 90 का बनेगा तो work डन जो है जीरो होगा। अब जैसे ये देखो, a crane lift a crate, crate upward through a height is 20 metre, ठीक है, ये इसको उठा रही है 20 मीटर। The lifting force, जो उठाने वाली फोर्स है वो 5 के न्यूटन है, ठीक है, तो इसको चेंज कर दो, 5 किलो न्यूटन है, तो इसको जो है चेंज करेंगे तो ये फोर्स बन गई 5000 न्यूटन, ठीक है। डिस्टेंस जो है 20 मीटर है, work डन निकालना है एफ एस कॉस थीटा। अब देखो थीटा जो है अगर जीरो है, थीटा जो है कॉस थीटा।
अगर ज़ीरो डिग्री हो तो उसका आंसर वन होता है। यहाँ पे कॉस थीटा में ज़ीरो भर दो, एफ एस कॉस ज़ीरो, तो यहाँ पे एफ एस रह जाएगा, W equal to F S, इसमें वैल्यू डाल दो, फोर्स कितनी है फाइव थाउजेंड न्यूटन और डिस्टेंस कितना है ट्वेंटी मीटर, ये जो है टेन थाउजेंड, ठीक है, ये आपके पास आ जाएगा आंसर। इसी तरह ये देखो कार का एग्जाम्पल दे रखा है, एक कार है, a child pull a toy car through a distance twenty metre on a smooth and horizontal floor. The string held in a child hand, जो लड़के ने ये स्टिंग को पकड़ रखा है इसके ऊपर जो है यहाँ पे उसने जो है टेन न्यूटन की फोर्स लगा रहा है, फोर्स कितनी है टेन न्यूटन, डिस्टेंस कवर हुआ ट्वेंटी मीटर का और बीच में एंगल बना सिक्सटी का, ठीक है, बीच में एंगल कितना बना सिक्सटी का। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला है W equal to F S cos theta, इसमें वैल्यू भरो W, ये देखो एफ कितना है टेन, एस कितना है ट्वेंटी, कॉस सिक्सटी ये जो है वन बाय टू होता है, ठीक है। आप इसको जो है यहाँ पे पॉइंट फाइव दे रखा है, आप यहाँ पे लिखो F ten into twenty into one by two, ये कट गया तो आपके पास वर्क डन आया हंड्रेड जाउल, ठीक है, क्योंकि वर्क के यूनिट होते हैं जाउल, तो आप जाउल लिख सकते हो। ओके, इज दिस क्लियर? आप देखो नेक्स्ट करते हैं। अब आपको कुछ क्वेश्चन करवाती हूँ, ध्यान से पढ़ो। आपको डेफिनेशन पूछा जाएगा कि वन जाउल की डेफिनेशन क्या है, आप कहोगे ये कोई ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, हमने जो है फोर्स जो है वन न्यूटन की फोर्स लगाई तो ऑब्जेक्ट ने मूव किया वन मीटर, तो जब वर्क डन हुआ वन न्यूटन मीटर तो ये जो है डब्ल्यू मतलब one joule equal to one newton metre के इक्वल आता है। ये है जाउल की डेफिनेशन। आगे है when do we say that work is done. अब हमारे हिसाब से वर्क जो है, जैसे आप कहते हो हम पढ़ते हैं, हम खेलते हैं, ठीक है, पढ़ते हैं, रीडिंग करते हैं, सारा दिन आप बैठे रहते हो पढ़ाई को लेके, आप कहते हो हमने बहुत काम किया। तो फिजिक्स इस डेफिनेशन को नहीं मानता। फिजिक्स के ये कहता है कि अगर आपने किसी चीज़ के ऊपर फोर्स अप्लाई किया है तो उसका जो है डिस्टेंस कवर होना ज़रूरी है। अगर वो डिस्टेंस कवर नहीं होता तो इसका मतलब है उसने कोई भी काम नहीं किया। आगे है can there be displacement of an object in the absence of any force on acting on it. ये देखो।
Can there be displacement of an object in the absence of any force acting on it? Think, discuss this question with your friend and teacher. If the object move the constant velocity, अगर कोई ऑब्जेक्ट कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो that mean there is no acceleration, then no force act on it, तो उसके ऊपर कोई भी फोर्स जो है काम नहीं कर रही। इसका मतलब as the object is moving so it get displace from one position to another. तो जब अगर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मूव कर रहा है तो उसका जो है एक जगह से दूसरी जगह जाना जरूरी है। आगे देखो question, Soni says that acceleration of an object could be zero, acceleration जो है जीरो है when several force acting on it. Do you agree with him and why? आप जो है इसके लिए एग्री करते हो और अगर करते हो तो क्यों? तो यहाँ पे है कि yes I am agree with Soni, the acceleration of object can be zero even several forces acting on it, the resultant of all the forces acting on the object is zero. मतलब ये कोई बड़ा सा पत्थर है, अगर मान लो एक बंदा इसके ऊपर फोर्स लगा रहा है तो ये जो है if the acceleration of an object is zero even the several forces, मान लो ये एक बड़ा सा पहाड़ है, आप इसके ऊपर फोर्सेस लगा रहे हो तीन चार बंदे, इसको आगे डिस्प्लेस कर दें, तो यहाँ पे फोर्स अगर जीरो होगी, ठीक है, फोर्स अगर जीरो होगी तो यहाँ पे resultant all the force acting on the object is zero, क्योंकि पहाड़ तो मूव ही नहीं किया। आगे है person hold a bundle of hay over his head, एक आदमी है उसने अपने सिर के ऊपर भार उठा रखा है, ठीक है, head for thirty minute get tired, वो थक जाता है, has he done some work और नॉट, जस्टिफाई योर आंसर। तो यहाँ पे आएगा कि यहाँ पे no work is done because of, मान लो ये जो भार उसने उठा रखा है वो इस तरफ जो है फोर्स लगा रहा है वेट, और आप इस तरफ जा रहे हो तो यहाँ पे एंगल बन रहा है नाइन्टी, तो जब एंगल नाइन्टी बनेगा तो आपने कोई भी काम नहीं किया। On holding a bundle of hay over head work done by person is zero because there is no displacement, उसने कोई भी डिस्प्लेसमेंट नहीं करी। In spite the person get tired because there is a physical work done by the man, उसने सिर्फ फिजिकली वर्क किया है, फिजिक्स के हिसाब से उसने कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखाई, without the involvement of force and displacement. आगे देखो, write an expression for a work done when a force acting on a object in the direction of displacement. अभी आपने निकालना था एफ एस कॉस थीटा, तो W equal to F S cos theta, F for force, S for displacement.
थीटा जो है angle between, angle between force and distance, ये फॉर्मूला आएगा। ठीक है, अब देखो अगर आपको दिया है कि अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों ही जीरो के इक्वल हो तो आप लिखोगे एफ एस कॉस थीटा, यहाँ पे थीटा की वैल्यू जीरो लिख दो तो ये वन होता है कॉस थीटा, तो यहाँ पे F S into one W equal to F S, तो ये आपका आंसर आएगा। अब देखो a force act on seven newton force, this is a force, distance cover किया आठ मीटर का, तो let us take it the force act on the object through the displacement, what is the work done of this case, तो W equal to F S, तो यहाँ पे seven into eight, this is fifty six newton metre, तो that mean W equal to जो है work done fifty six joule answer आएगा। ओके, आगे देखो, Is it possible that an object is in a state of accelerated motion due to external force acting on it, but no work is being done by the force? Explain with example. अब when force act on a direction perpendicular to the direction of displacement, force इस तरफ लग रही है और displacement horizontal की तरफ जा रहा है, तो बीच में एंगल है 90 का, इसका मतलब है यहाँ पे कोई भी work डन नहीं होगा। Earth revolve around the sun under gravitational force of the sun on earth, but no work is done by the sun through earth has a centripetal acceleration. Centripetal होता है जो सेंटर की तरफ फोर्स लगती है, ठीक है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। अब देखो जैसे आगे वाला क्वेश्चन है कि force is 5 newton is acting on a object, the object displace through 2 metre in the direction of force, W equal to F S. आपको work डन निकालना है, यहाँ पे 5 newton into 2 metre, W equal to 10 newton metre, तो ये W equal to 10 joule के इक्वल आ गया। आप इसको नोट कर सकते हो क्वेश्चन को। आगे देखो, what is the angle, what is the angle between force and displacement in case of negative work done. आपको बोला था नेगेटिव work डन तब होता है जब 90 और 180 के बीच के एंगल होते हैं, जहाँ 90 होगा जहाँ 180 होगा। तो कहने का मतलब in case negative work the angle between force and displacement, force और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल जो है 180 का रहेगा। जब 180 का रहेगा तो जैसे मान लो आप इसके ऊपर फोर्स लगा रहे हो तो ये इस तरफ मूव कर रहा है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो है नेगेटिव वर्क डन हुआ, तो नेगेटिव कॉस 180 की वैल्यू माइनस वन होती है, तो ये आ जाएगा नेगेटिव वर्क डन। आगे देखो इसमें है pair of bullock exert a force of 140 newton, newton on a plough, the field being plough 15 meter long. आप इसको नोट करो, plough is 15 meter long, how much work is done in ploughing the length of the field. आपके पास फोर्स दे रखा है 140 न्यूटन और एस जो है 15 मीटर, तो आप फॉर्मूला लगाओ W equal to F S cos theta, value डालो, एफ एस जो है यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा क्योंकि कॉस थीटा, थीटा अगर जीरो है तो जीरो की वैल्यू कितनी होती है 1, तो ये आ गया W equal to F S, value डाल दो 140 into 15, this is 2100 joule. अब देखो an object thrown at a certain angle to the ground move in a curve path and fall back to the ground. आप अगर चीज को ऊपर फेंकते हो वो नीचे आती है। The initial and final position of the path of the object lie on a same horizontal line. What is the work done of the force gravity on the object? We know that work done is the product of force and displacement. In this case displacement मतलब पहले आपने बॉल को, ये बॉल है, आपने इसको ऊपर फेंका, ये ऊपर जाने के बाद बॉल नीचे आ रही है, ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या है कि जहाँ से वो शुरू हुई थी वहाँ पे वापस आई, तो डिस्प्लेसमेंट जो है जीरो होगी। The work done by the force gravity on the object is zero, तो उसने कोई भी काम नहीं किया। आगे है what is the work done by force of gravity on a satellite moving around the earth, justify your answer. Work done by the force of gravity on a satellite moving around the earth, ये सैटेलाइट ऐसे जो मूव करती हैं because the angle between the force and displacement in case of circular motion, तो आपके पास जो एंगल बनता है वो 90 का बनता है। तो जब आप W equal to F S cos theta में एंगल डालोगे 90, तो यहाँ पे जो है 90 जीरो के इक्वल होता है, तो यहाँ पे कोई भी वर्क डन नहीं हुआ। अब देखो ये वाला क्वेश्चन है, फोर्स 10 न्यूटन है।
The force does a work of 10 joule of an object when it is displaced through 1 metre. तो मतलब डिस्टेंस जो है 1 newton, displacement 1 newton, one sorry metre. तो यहाँ पे एंगल बिटवीन द डिस्प्लेसमेंट, तो आप कहने क्या करना है, यहाँ पे लिखो ये आपको एंगल निकालना है। अब तो आप क्या करोगे, वर्क डन दिया है 10 जाउल, इधर लिख दो, फोर्स कितनी है 10, यहाँ पे डिस्टेंस कितना है 1 और साथ में कॉस थीटा, तो 10 जाउल डिवाइड बाय 10, तो यहाँ पे कॉस थीटा, ये 10 से 10 कट गया, तो थीटा जो है यहाँ पे आंसर बना 1। तो यहाँ पे जो है थीटा, ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होती है, यहाँ पे थीटा है, यहाँ पे 1 है, तो ये जो है 1 किसके इक्वल होता है, कॉस 0 डिग्री, तो ये जो है कॉस से कॉस कट गया, थीटा इक्वल टू 0, तो ये आंसर आएगा। आगे देखो, a ball of mass 0.5, एक बॉल है उसका मास जो है 0.5 है, ये इसको ऊपर फेंका और इसने अपनी मैक्सिमम हाइट ली 4 metre. What will be the work done by the force of gravity during this vertical displacement? Mass कितना है 0.5, जो उसकी हाइट है वो कितनी है 4 मीटर, ठीक है। तो अब अगर वैल्यू लगाते हैं तो यहाँ पे जो है वैल्यू होती है ग्रेविटी की F equal to M G, G की वैल्यू जो है नियर अबाउट 9 8 लेते हैं मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो यहाँ पे वैल्यू डाल दो। मास कितना है 0.5, 9.8, तो ये बनेगा 4.5 न्यूटन। अब work done by the force of gravity, क्योंकि आप जो है बॉल को ऊपर फेंक रहे हो तो ग्रेविटी जो है, ग्रेविटी अगेंस्ट ग्रेविटी जा रहे हो, तो यहाँ पे जो है अगर ऑपोजिट जा रहे हो तो वर्क डन जो है नेगेटिव हो जाएगा। ये हो गया, इसमें वैल्यू डालो तो आपके पास जो फोर्स आई है आप लिखोगे माइनस फोर पॉइंट नाइन इंटू फोर, तो work done equal to minus nineteen point six joule. Okay, अब देखो ये वाला क्वेश्चन आपको दिया है, look activity, reason out there whether not work is done on the light of your understanding the term work. Seema is swimming in a pond. Seema जो है स्विमिंग कर रही है, तो आप बताओ कि यहाँ पे जो है, अब देखो जब हम स्विमिंग करते हैं तो हम फोर्स लगाते हैं अपने हाथों की और आगे की तरफ चले जाते हैं, डिस्टेंस कवर करते हैं, डिस्प्लेसमेंट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, तो डिस्प्लेस हुआ तो ये जो है वर्क डन होगा। आगे है donkey is carrying a load on its back, तो अब उसने अपना जो है डोंकी ने वेट को अपने अब ऊपर लाद रखा है, तो यहाँ पे आएगा no work is done, no work is being done by donkey because direction of force मतलब ऐसे है।
यहाँ पे 90 का एंगल बनेगा, हॉरिजॉन्टल पोजीशन है, तो if displacement and force are perpendicular, जब ये फोर्स और डिस्टेंस यहाँ इन दोनों के बीच में, फोर्स और डिस्टेंस के बीच में 90 का एंगल बनता है, तब जाके वर्क डन जो है नो वर्क डन आता है, ठीक है। ये तो no work done. Wind mill is lifted water from a well, एक विंड मिल है जो कुएँ में से पानी निकाल रही है, तो यहाँ पे क्या आएगा, work is done because wind mill is lifting the water, changing the position of water, ठीक है। आगे है great plant, great plant is carrying out photosynthesis, तो no work is done because there is no force no displacement. Engine is pulling a train, एक इंजन है वो ट्रेन को पुल कर रहा है, तो दैट मीन वर्क डन हुआ, क्योंकि जो ट्रेन है उसने जो है फोर्स लगाई और चीज़ों को अपनी तरफ खींचा। आगे है food grain are getting dried in the sun, जब आप फूड को, फूड ग्रेन को सनलाइट की रोशनी में जो है ड्राई करते हो तो आप उसमें वर्क डन हुआ, तो आप कहोगे नो वर्क डन, ठीक है। आगे है sail boat is moving due to wind energy, एक सेल बोट है, ठीक है, सेल बोट है, इसके ऊपर फोर्स लग रही है तो ये आगे की तरफ मूव कर रही है, इसका मतलब है इसने डिस्प्लेसमेंट करी और वर्क की दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई किया, तो इसका मतलब है इसने वर्क डन किया। ओके, अब ऐसे ये देखो, ये आपको सिचुएशन दे रखी है, this is a last question, ये सिचुएशन दे रखी है, ये देखो यहाँ पे ये फोर्स लग रही है, डिस्प्लेसमेंट इस तरफ हो रही है, तो अब बताओ कि इसके बीच में कौन सा एंगल लगेगा। ये फोर्स है और ये डिस्प्लेसमेंट है, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट बीच में 90 का एंगल बनेगा, जब 90 का एंगल बनता है तो वर्क डन जीरो होता है, वर्क डन इज जीरो। अब ये देखो जिस तरफ फोर्स लगा रहे हो उसी तरफ डिस्टेंस मूव हो रहा है, तो यहाँ पे कोई भी एंगल नहीं बन रहा, थीटा इज जीरो। तो मतलब अगर मैं W equal to F S cos theta लूँ तो थीटा अगर जीरो के इक्वल है तो W equal to F S cos zero, तो कॉस जीरो जो है वन के इक्वल होता है, तो यहाँ पे W equal to F S into one, तो W equal to F S। आगे है एंगल बिटवीन एफ और एस, ये फोर्स आप इस तरफ लगा रहे हो, ऑब्जेक्ट इस तरफ मूव कर रहा है, एंगल कितने का है 180 का, ये एंगल कितने का है 180 का, तो अगर 180 का बनेगा तो work done is negative. Hope so कि आपको जो है इतना समझ आया। आप इस वीडियो को पॉज करो, बार बार देखो, ये कंसेप्ट वेरी इंपॉर्टेंट है।
और ये कंपटीशन टेस्ट में वर्क और एनर्जी का टॉपिक पूछा जाता है। आपको इसको समझना पड़ेगा, आप इसको ध्यान से पढ़ो, अपनी बुक रीडिंग करो। अगर आप ये नोट्स को भी ध्यान से पढ़ लेते हो, आपके सारे क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाएँगे। Thank you for watching.